हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ नारियल की बर्फ़ी, जिसे हम सिर्फ 10 मिनट में बनाकर तैयार करेंगे, बिना मावा और बिना चाशनी के ये बर्फ़ी बनकर तैयार होगी। तो चलिए बनाते हैं। नारियल की बर्फ़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक कप दूध। इसे हमें गर्म करना है। ये नॉर्मल टेम्परेचर पे रखा हुआ दूध है और फुल क्रीम वाला दूध लेना है हमें यहाँ पर। और दो चम्मच लेंगे हम इसमें मलाई, जो दूध पे मलाई आती है वही वाली मलाई लेनी है। जैसे ही हमारा दूध गर्म होगा इसमें हम डाल देंगे एक कप चीनी। ये चीनी को भी हमें दूध में अच्छे से मेल्ट कर लेना है। यहाँ पर हमारी चीनी देखिए दो मिनट के अंदर ही मेल्ट हो गई है, दूध का कलर भी चेंज हो गया है। इसमें हमें अच्छे से दो तीन मिनट के लिए पकाना है। दो तीन मिनट बाद हम डालेंगे इसमें ये केसर के धागे, छः से सात केसर के धागे को मैंने नॉर्मल दूध है थोड़ा गर्म कर लिया था उसको और उसमें डाल दिए थे। इससे अच्छा सा कलर आएगा। ये ऑप्शनल है, आपके पास है तो डाल दीजिए, नहीं कोई ज़रूरी नहीं है। इसमें हम डालेंगे फूड कलर। ये येलो फूड कलर लिया है, थोड़ा सा एक पिंच के करीब ही इसमें फूड कलर डाला है, बहुत ही कम। जैसे ही इसमें उबाल आएगा, देखिए यहाँ पर हमारा फूड कलर भी इसमें अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे दो कप के करीब ये नारियल का बुरादा लिया है, इसको भी हम इसमें डाल देंगे। अब हम गैस की जो फ्लेम है उसको कर देंगे लो और इसको धीरे धीरे लो फ्लेम पर हमें लगातार चलाते हुए पकाना है। बहुत ही कम समय में ये बनकर तैयार होंगे, कम से कम सात आठ मिनट में हमारी बर्फ़ी यहाँ पर बनकर तैयार हो जाती है। देखिए जो नारियल है उसने दूध को अच्छे से अब्जॉर्ब कर लिया है। ये देखिए हमारा दूध बिल्कुल सूख चुका है। यहाँ पर सिर्फ हमें एक मिनट और लो फ्लेम पर इसको लगातार पकाना है। यहाँ पर हमारे नारियल है जो अच्छे से पक गया है। इसमें डालेंगे अब हम एक चम्मच के करीब घी। जैसे ही घी यहाँ पर मेल्ट हो जाएगा, ज़्यादा घी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसमें बहुत ही कम घी की ज़रूरत है। देखिए यहाँ पर हमारी बर्फ़ी है जो रेडी हो गई है। अब इसको हम निकाल लेते हैं एक बर्तन में। यहाँ पर हम लेंगे एक प्लेट, उसको अच्छे से घी से ग्रीस कर लेंगे। अब हम जो नारियल का मिक्सर हमने तैयार किया है वो इस प्लेट में डाल देते हैं। इसको हम किसी भी मोल्ड में भी बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने इसको प्लेट में ही जमा लिया है। इसी तरह सारा सारा मिक्सर इसमें डाल देंगे और इसको हम शेप दे देंगे। यहाँ पर अच्छे से इसको ऊपर से एकदम से प्लेन कर लेना है। और देखिए इस तरह से दबा दबा के मैंने चारों तरफ से इसको अच्छे से सेट कर लिया है और उसको हम 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए छोड़ देते हैं। 10 मिनट के बाद इसको हम चेक करेंगे। यहाँ पर 10 मिनट हो गई हैं। यहाँ पर हमारी बर्फ़ी अच्छे से सेट हो गई है। इसको हम थोड़ा सा डेकोरेट कर देते हैं। यहाँ पर मेरे पास खरबूजे के बीज थे जो मैंने इसके ऊपर इस तरह से डेकोरेट कर दिए हैं। अब इसको हम पीसीस में कट कर लेते हैं। मैं इस तरह इसको स्क्वायर पीसीस में कट कर लेती हूँ। और लीजिए हमारी बर्फ़ी यहाँ पर बनकर तैयार है। एकदम से टेस्टी टेस्टी नारियल की बर्फ़ी एकदम से सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है बहुत ही कम समय में। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी पसंद आई तो लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, bye.